हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ कुछ ऐसी पिल्स के बारे में जो कि बहुत ही कम यूज़ की जाती है और बहुत ही ज़्यादा रेयर केस में यूज़ की जाती हैं और डॉक्टर ही प्रिस्क्राइब इसको कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी sleeping pills के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहले हमें कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे समझने होंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे आखिरकार sleeping pills की ज़रूरत क्यों पड़ती है, नींद की गोलियों की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए, जो ऐसे पेशेंट जिनको नींद नहीं आती उस कंडीशन में इनका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हमारा एंग्जाइटी। एंग्जाइटी मतलब कोई कुछ पर्सन ऐसे जिनको चिंता ज़्यादा, जिनको टेंशन ज़्यादा होती है, तो उस कंडीशन में sleeping pills का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है इंसोम्निया मेडिकेशन। तो ये एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे आपकी जो स्लीपनेस है वो इरेगुलर हो जाती है, मतलब आपको नींद तो आएगी लेकिन अगर आपकी आंख एक बार खुल गई तो फिर से आपको नींद नहीं आएगी, तो उस कंडीशन में इन टैबलेट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है स्लीप वॉकिंग। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको नींद में चलने की आदत होती है, तो उसमें भी इन टैबलेट्स का यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और काफ़ी सारे एमबीबीएस डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, आपको ये टैबलेट बिना किसी डॉक्टर के एडवाइस के नहीं लेनी है। तो आगे हमारा नाइट टेरर में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये थे इसके कॉमन नीड कि आखिरकार sleeping pills की ज़रूरत आखिरकार क्यों पड़ती है। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं इसकी वर्किंग, आखिरकार sleeping pills हैं वो कैसे, सारी स्लीपिंग पिल कैसे काम करती हैं। जितनी भी sleeping pills होती है वो डायरेक्ट ब्रेन पे काम करती हैं, आपके ब्रेन की जो एक्टिविटी को वो डिक्रीज कर देती है और आप रिलैक्स फील करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो कुछ sleeping pills ऐसे होते हैं जो कि स्पेशली जो स्लीपिंग के लिए डिज़ाइन की गई है, उनको स्पेशली वो स्लीपिंग के लिए मैन्युफैक्चर किया गया है। और कुछ ऐसे होते हैं जो आपको कुछ और side effects देंगे, जो उसके side effects होते हैं वो है उनकी स्लीपनेस। तो इस वजह से आपको sleeping pills लेने के बाद नींद आ जाती है, वो उसका एक side effects होता है। नेक्स्ट है जो कुछ ऐसी medicine होती है जो कि आपके सेडेशन को अफेक्ट करते हो। ये थे इसके वर्किंग, आखिरकार जो काम कैसे करती है और कुछ पिल्स के बारे में जो कि स्पेशली स्लीपिंग के लिए यहाँ पर डिजाइन की गई हैं। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसी पिल्स जो कि उनको किन किन नामों से जाना जाता है। तो सबसे पहले तो हिप्नोटिक्स ड्रग के नाम से भी आती हैं, सेडेटिव के नाम से भी आती हैं, स्लीपिंग एड्स भी उनको बोला जाता है, स्लीपिंग medicine और ट्रैंक्विलाइजर के नाम से बोला जाता है। तो ये थे इसके कॉमन नेम जो कि आपको इस नाम से आपको मिल जाती हैं, आपको इस नाम से भी इन sleeping pills को बुलाया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके side effects पर। अगर आप स्लीपिंग पिल को ज़्यादा अमाउंट में लेते हैं या आप फर्स्ट टाइम लेते हैं तो उस कंडीशन में आपको उसके कुछ ना कुछ side effects देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहला जो side effects है वो हमारा ड्राउजी। तो यहाँ पे देखिए ड्राउजी मतलब आपको सुस्त सुस्ती आएंगी, आपको कुछ अच्छा फील नहीं होगा। तो नेक्स्ट हमारा डिजीनेस। डिजीनेस मतलब आपको चक्कर आएंगे sleeping pills लेने के बाद।
नेक्स्ट है बैलेंस प्रॉब्लम, आपको कुछ उल्टा सीधा लगेगा, आपको कोई भी चीज़ बैलेंस नहीं लगेगी, आपको चक्कर से फील ही होंगे। नेक्स्ट है हेडेक, आपके सर दर्द भी होगा, आपके मसल्स में पेन भी हो सकता है। तो ये थे इसके कुछ कॉमन side effect जो कि आपको sleeping pills लेने के बाद आ ही जाते हैं। तो चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं कुछ sleeping pills के बारे में जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं और आपको ईजिली मार्केट में मिल जाती है। तो चलिए जो सबसे पहले हमारी स्लीपिंग पिल है वो हमारी Alprazolam, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है और एल्प्रेक्स नाम से ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है और इसको सिप्ला कंपनी भी मैन्युफैक्चर कर दे, जो कि रेस्टिल के नाम से आपको मार्केट में इजीली मिल जाती है। ये जो ड्रग है जो कि बेंजोडाइजेपिन्स ग्रुप से बिलोंग करती है और ये टैबलेट का यूज एंग्जाइटी और पैनिक डिसऑर्डर में किया जाता है। एंग्जाइटी मतलब अगर आपको टेंशन ज़्यादा हो रही है, आपको चिंता ज़्यादा हो रही है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर इसको काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारा पैनिक डिसऑर्डर, मतलब पैनिक डिसऑर्डर एक ऐसा डिसऑर्डर होता है जहाँ पे आपको अचानक से डर लगने लगेगा, आपको चिंता होने लगेगी, आपको टेंशन होने लगेगी, आपका बीपी अचानक से डाउन हो जाएगा, आपका बीपी अचानक से बढ़ जाएगा, तो उस कंडीशन में इसका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। लेकिन आपको इस टैबलेट के काफ़ी ज़्यादा side effect देखने को मिल जाते हैं, लेकिन उनमें से इसके कॉमन side effects आपको डिजीनेस, आपको चक्कर आएंगे और आपको स्लीपीनेस सी फील होगी, आपको नींद भी आ जाएगी। तो इसलिए इस टैबलेट का यूज़ काफ़ी कम किया जाता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा फेमस भी और काफ़ी सारे डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब भी करते हैं। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट पिल के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है, वो हमारी Etizolam, जो कि आपको मार्केट में इजीली एड्रेस्ट के नाम से इजीली मिल जाती है, जो कि एक बेंजोडाइजेपिन्स ग्रुप से बिलोंग करती है और ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये आपको शॉर्ट टर्म एंग्जाइटी में यूज़ किया जाता है और इसको इंसोम्निया में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इंसोम्निया एक ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पे आपकी स्लीपिंग है वो इरेगुलर हो जाती है, मतलब आप एक बार सो जाएंगे फिर आपकी अगर एक बार आंख खुलेगी फिर आपको नींद नहीं आएगी, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये बेंजोडाइजेपिन्स ग्रुप से बिलोंग करती है। लेकिन आपको इस टैबलेट के भी कुछ ना कुछ side effect देखने को मिल जाते हैं, आपको कंफ्यूजन सा फील होगा, आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आएगी। नेक्स्ट है डिप्रेशन भी आपको हो सकता है और ड्राउजीनेस भी आपको हो सकती है। ये थे इसके कॉमन side effect जो कि आपको नॉर्मली देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट पिल के बारे में, वो जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है वो है Clonazepam और ये आपको क्लोनाफिट के नाम से आपको ईजिली मार्केट में मिल जाती है, जो कि मैनकाइंड कंपनी और काफ़ी अच्छी कंपनी है और इसको मैन्युफैक्चर करती है। और ये भी एक ऐसी पिल है जो कि एंग्जाइटी में यूज़ की जाती है और एपिलेप्सी एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे आपको मिर्गी जिसको हिंदी में बोला जाता है और आपको अचानक से झटके आते हैं, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसके भी कुछ ना कुछ side effect है, वो हमारे डिप्रेशन, डिजीनेस और मेमोरी इंपेयरमेंट, ये इसके कॉमन side effect जो कि आपको नॉर्मली देखने को किसी पेशेंट में मिल जाता है। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं और वो हमारी लास्ट पिल, वो हमारा एस्टिलोटाप्राम और Clonazepam, जो कि इसमें दो medicine के कॉम्बिनेशन है जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा यूज़ भी की जाती है। और यहाँ पे इस टैबलेट का यूज़ भी एंग्जाइटी और मूड एनहेंसिंग इफेक्ट को इम्प्रूव करने के लिए किया जाता है। ये आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को इंक्रीज कर देता है और आपका जो मूड होता है वो बिल्कुल रिफ्रेश हो जाता है, तो उस कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये आपको मार्केट में नेक्सीटॉस प्लस के नाम से ईजिली मिल जाती है। लेकिन आपको इसके side effect देखने को मिल जाए जो कि काफ़ी ज़्यादा सीरियस side effect है। यहाँ पे देखिए जो आपको मैंने मेन में लिख रखे हैं वो डिलेड एजैकुलेशन, लो सेक्सुअल डिजायर और कंफ्यूजन जैसी कंडीशन आपको देखने को मिल सकती है, जो कि आपको नॉर्मली देखने को मिल जाते हैं। अगर आप इन पिल्स को ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक लेने हैं तो आप इसके एडिक्शन हो सकती हैं। तो उस कंडीशन में आपको ये पिल्स हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे लेनी है। तो चलिए आगे है वो हमारा जो कॉमन साइड जो आपको सभी कॉमन पिल्स के यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देखिए जो आपको डिलेड एजैकुलेशन हो सकता है, आपको कंफ्यूजन भी हो सकता है, वॉमिटिंग, टायर्डनेस, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था जो कॉमन side इफेक्ट वो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ आपको जितनी मेडिकेशन लेनी है आपको हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के थ्रू ही लेनी है। और ये आपको सारी दवाइयाँ जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं, नींद की गोली जिनको बोला जाता है, sleeping pills भी उनको बोला जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, वो मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस करी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।